पुलिस ने बड़ी गारवाई करते हुए शातिर चोर को चुराया गया पर्स, नगदी और चाकू सहीद आठ चोरी के मुबाल सहीद गिरफतार किया है महीं दूसरे मामले में एक मादर्ग परदात तसकर को अफिम और गांजा बरामत किया है जियारपी थाना परबारी राम अफदार ने बताया कि रेलवे स्टेशन की सगन तलासी अभ्यान के दोरान आरक्षन काराले के पास बैटे एक सक्स को पुलिस से नजर बचाचे देखा जिस पर उसे इराशत में लिया और उसकी तलासी ली तो उसके पास 680 ग्राम अवेद मादर्ग परदात अफिम और 500 ग्राम गांजा बरामत किया गया पुलिस पूस्तार्च में उसने अपना नाम गेगल निवासी मौईनुदिन बताया जिसके खिलाब पुलिस ने NDPS Act में मुकदमा दर्ज कर जाश चुरू कर दी जियारपी अजमेर द्वारा तीन अलगलग प्रक्रणों में तीन वक्ती ग्रपतार किये हैं एक वक्ती से आदा किलो अफिम और आदा किलो गांजा जब्त किया और उसको ग्रपतार करके NDPS Act के तेत कारवई की जा रही है अफिम और गाजा मिला के करीब 90 जार किमत के हैं अफिम गांजा जिसके कबजे से बरामद हुआ ये गेगल निवासी मौहिन उदी महीं दूसरे मामले में जियारपी ताना प्रभारी गाम अफ्तार ने बताया कि 26 मई को परिवादी सेकुल और सेफुल पश्चिम बंगाई के रहने वाले यूवक ने चोरी का मुकदमत दर्च कराया था जिस पर पुलिस ने कारवाई करते हुए बरकपुर निवासी पंकर जामिर को चुराए गए माल सहीद गिरफतार कर जाहां सुरू कर दी है दूसरे के कवजे से एक चोरी गया पर्स जिसमें से 10,000 रुपे और चोरी के या आठ मोबाईल एमो में एक चाकू बरामत किया गया उसको गिरफतार किया गया और तीसरा दो वर्स में से फरार इस्ताय वारंटी था उसको भी गिरफतार करके आज ने आलेम पेस किया गया उनकी रकम क्या है और मोबाईल चोरी और पर्सोरी का जो आरोप ही पंकज ये बरतपुर निवासी है और इस्ताय वारंटी का नाम मुहमत बुंदुखा है कहां नहीं जाना तो बेशने के लिए जाने के लिए स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक वर शेयर करें पिज़ा पॉइंट कंगार फुट डिलिशिस मोमेंट